भारतीय मीडिया जो है आप कह रहे हैं कि टेढ़ी दुम की तरह है जो सीधी नहीं हो सकती है,
अबे तू पागल है क्या?
लेकिन चले भारत का तो कह लें कि हक है कि वो दुश्मन है ना, उसने तो तनकीद करनी है, मौका हाथ से जाने नहीं देना। उसका मीडिया इसी किस्म की झूठी और मनगढ़ंत खबरों से व्यूज लेता है, कमर्शियल लेता है, व्यूअरशिप लेता है।
तेल गरम करो और अपने दिमाग में डालो, दिमाग में जोंग लग गया तुम्हारे दिमाग को, जोंग।
हाँ।
इसमें कोई शक नहीं है कि imran khan पाकिस्तान का पहला ऐसा इंसान है जिसने पाकिस्तान की आवाम को पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ ही खड़ा कर दिया। पिचहत्तर साल में कोई भी दुश्मन मुल्क जो पाकिस्तान के अंदर नहीं कर पाया वो imran khan ने करके दिखा दिया।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
अब आग लगती है तो धुआं भी उठता है। जैसे जैसे imran khan के लक्षण पाकिस्तान से बाहर निकले वैसे वैसे दुनिया ने इसके ऊपर अपनी राय रखना शुरू किया और ख़ासतौर से इंडियन मीडिया ने भी अच्छा खासा इस मुद्दे के ऊपर पाकिस्तान को घेरा।
मगर क्यों?
ऐसे में imran khan पाकिस्तान में चारों तरफ से घिर गए तो इनके बचाव में आए सबसे पहले तो फिजा खलीफा, जिसने imran khan से ज़्यादा नवाज शरीफ को इंडिया का चमचा साबित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तो ये फिजा खलीफा साबित करने लगे कि इंडिया का चमचा imran khan नहीं बल्कि नवाज शरीफ है।
नाज़रीन, हुकूमत imran khan की जो लॉन्ग मार्च है उसको तो काबू नहीं कर सकी, लेकिन इस लॉन्ग मार्च को कभी खूनी मार्च, कभी फितना मार्च, कभी मुल्क दुश्मन मार्च और कभी कातिल मार्च करार देती दिखाई दे रही है। अच्छा, ये पहली बार है कि ऑपोजिशन के एहतजाज से मौजूदा हुकूमत इतनी घबरा चुकी है कि उसको imran khan के खिलाफ एक तिनके के बराबर भी कोई चीज़ अगर मिल रही है तो वो इसको बुनियाद बनाकर प्रोपेगेंडा शुरू कर देती है। चंद दिनों से imran khan की खबरें भारतीय मीडिया पर बहुत गर्दिश कर रही हैं और ऐसा तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जैसे ये जो लॉन्ग मार्च है हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं बल्कि फ़ौज के ख़िलाफ़ है, जबकि imran khan कई बार ये कह चुके हैं कि इस मुल्क के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो मजबूत है वो फ़ौज है। ज़रा क्लिप चलाइएगा।
अजीब बात है, आप समझते हैं सुप्पा सलार गद्दार है, लेकिन आप उन्हें कह रहे हैं कि पूरी जिंदगी के लिए अगर आपने इस मुलाजमत में रहना तो रहें। और अगर वो वाकई आपकी नज़र में गद्दार है, आपकी सोच में गद्दार है, तो फिर आज भी उनसे पस पर्दा क्यों मिलते हैं? मुझे आपके मिलने पे एतराज़ नहीं है।
देखा दोस्तों आपने, आवाज भर्रा गई, बंदा रो रहा है लिटरली, जिसको कहते हैं ना आवाज भर्रा जाती है जब इमोशन ज्यादा हो जाते हैं। और मैं ये कह रहा हूं यार कि I S I वो एजेंसी है जिसके बारे में हम कब से सुन रहे हैं, I S I ने ये कर दिया, I S I ने ये कर दिया, I S I ने ये प्लॉट कर दिया, ये प्लान कर दिया। उस I S I के डायरेक्टर जनरल जो उसका चीफ है, उसको पब्लिक में imran khan ने नंगा कर दिया, उसको इतना मजबूर कर दिया कि बंदा कैमरा के सामने रो रहा है। imran khan ने वो काम कर दिया जो मैं कभी, देखिए वो चीफ को गाली देना और you know Rawalpindi में लाल हवेली जो शेख रशीद का घर है या था, उसको निकाल रहे हैं वहां से, वहां पे बाजवा हाय हाय, ये सब तो एक जमाने में, यानी कि जब ये हुआ था महीना डेढ़ दो महीना पहले, तब मुझे बहुत बड़ी बड़ी बातें लगती थी। मुझे लगता था यार पाकिस्तान में आर्मी के खिलाफ मैं एहतजाज देखूंगा, प्रोटेस्ट देखूंगा और बाजवा गद्दार, बाजवा ट्रेटर, ऐसे हैशटैग देखूंगा, मैं तसव्वुर नहीं कर, मैं सोच नहीं सकता था। लेकिन I was shocked, मेरे होश फाख्ता हो गए। यहां पे D G I S I रो रहा है, लगभग आवाज भर्रा गई उसकी।
जी तो सुना आपने, लेकिन इसके बावजूद भारतीय मीडिया जो है आप कह रहे हैं कि टेढ़ी दुम की तरह है जो सीधी नहीं हो सकती है। लेकिन चले भारत का तो कह लें कि हक है कि वो दुश्मन है ना, उसने तो तनकीद करनी है, मौका हाथ से जाने नहीं देना। उसका मीडिया इसी किस्म की झूठी और मनगढ़ंत खबरों से व्यूज़ लेता है, कमर्शियल लेता है, व्यूअरशिप लेता है। मगर भारतीय मीडिया की झूठी खबरों को पाकिस्तान के अंदर अपने सियासी फ़ायदे के लिए ये हुकूमत भी इस्तेमाल कर रही है, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है।
अच्छा।
किसी भी जमहूरी मुल्क में अपोजिशन का एक बुनियादी हक होता है कि वो एहतजाज कर सके। खुद पाँच से छः माह पहले तक पी डी एम ने कोई दर्जन भर एहतजाज imran khan के ख़िलाफ़ किए और imran khan ने उनके किसी एक एहतजाज को नहीं रोका था। मगर आज पी डी एम हुकूमत में है और imran khan के एक लॉन्ग मार्च से इतनी खौफजदा है कि पूरे इस्लामाबाद को रेड जोन डिक्लेयर करके बाकायदा किला बना दिए और दूसरी तरफ एक जमहूरी और सियासी एहतजाज को मुल्क दुश्मनी करार दे रहे हैं। और नौबत यहाँ तक आ गई है कि भारतीय खबरों के सहारे अपनी सियासत बचा रहे हैं। चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, हो क्या रहा है? ये मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जो ट्वीट्स हैं आप देख सकते हैं, चलाइएगा टीम ज़रा। ये जो हीना परवेज़ भट्ट साहिब हैं, माइज़ा हमीद साहिब हैं और कई नून लीगी इस कार्य खैर में पेश पेश रहे हैं कि जी imran khan को यहूदी एजेंट नहीं कर सके लेकिन भारतीय एजेंट साबित ज़रूर कर दें, और अपने ताहयात कायद को भूल गए हैं जिन्होंने भारत जाकर पाकिस्तानी फ़ौज की बदतरीन बदनामी की। और क्या कहा उन्होंने, क्लिप चलाइएगा टीम।
कारगिल का वो एडवेंचर मिस एडवेंचर करके मेरी पीठ पर छुरा घोंपा गया। मैंने कहा और और मैंने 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 कहा मैंने कहा बिल्कुल वाजपेयी साहब ठीक कहते हैं, उनकी पीठ में छुरा वाकयतन घोंपा गया, अगर मैं उनकी जगह होता मैं भी यही बात करता।
सिर्फ यही नहीं बल्कि नवाज शरीफ का ये बयान भी इसी भारतीय मीडिया की ज़ीनत बना था कि भारत में मुंबई हमलों के पीछे पाकिस्तानी दहशतगर्द थे।
fiza खलीफा तो imran khan की पैरवी करेगी करेगी भाई, उसकी मुंह बोली रखेले ही है, आप मानो या ना मानो, लेकिन ये imran khan की चौथी नाजायज पत्नी है जो अभी तक डिक्लेयर नहीं हुई, लेकिन कुछ समय के बाद में आपको वो।
समझ रहे हो, समझ रहे हो आप?
तो इसी मुद्दे पे निकले पाकिस्तानी पत्रकार और इनको मिल गए एक वकील साहब। तो चलिए वकील साहब की भी थोड़ी सी चलते हैं पाकिस्तान।
जी जी हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह।
आप भी एडवोकेट हैं, ठीक है। मैं जिस टॉपिक पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो टॉपिक ये है कि खान साहब के बारे में ये कहा जा रहा है कि खान साहब ने पाकिस्तान की आवाम को पाकिस्तान के अदारों के अगेंस्ट कर दिया है, फ़ौज के अगेंस्ट कर दिया है।
देखें, ये प्रोपेगेंडा काफ़ी अरसे से चल रहा है और और हमारा दुश्मन मुल्क जो है वो इस चीज़ को ज़्यादा उभार रहा है।
वैसे ये बातें हो रही हैं या नहीं?
वो ये समझता है कि हमारे जो पॉलिटिकल इख्तलाफात हैं वो इस हद तक चले गए हैं कि अब हम आमने सामने हो गए हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। अगर कभी वक्त आया तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये सारा जो क्राउड गया इस्लामाबाद, ये बॉर्डर पे चला जाएगा।
वाह भाई साहब वाह, ये पढ़े लिखे वकील है, बॉर्डर पे आगे के अंडे दोगे क्या तुम्हारी आवाम? हमारी आर्मी क्या वहाँ पे चने छीनने के लिए बैठी हुई है?
अब बॉर्डर की तरफ आओ तो सही, जैसे तुम्हारे आतंकवादियों को ठोकते हैं वैसे तुम्हारी आवाम को भी ठोक देंगे, आओ तो सही। कुछ भी बोले जा रहे हैं, मतलब काला कोट पहन लिया तो कुछ भी बोलोगे भाई साहब। भाई उनके पास गन है, बंदूकें हैं, तोपें हैं, इनलीगल तरीके से इंडिया की बाउंड्री में घुसने की कोशिश करेगा उसको उड़ा दिया जाएगा। काला कोट पहनते हो कम से कम इस कोट की तो इज्जत रख लो भाई साहब, क्या बोल रहे हो आप। और रही तुम्हारी आवाम की बात, तो भैया जितनी तुम्हारे पूरे देश के अंदर आवाम है ना, उतनी हमारे सिर्फ एक उत्तर प्रदेश में है। तुम्हारे लिए हमारे बाबा जी काफ़ी है बात करते हो।
क्या बात, ये बात है।
इंडिया अगर कोई ऐसी हमाकत करता है या वो ये समझता है कि हम पाकिस्तान को
यानी अदारे के अगेंस्ट हो गए हैं या इस तरीके
कतन नहीं है, ये हमारे अपने इख्तलाफात जिस तरह के भी हैं ये हम अपने घर में रहकर सुलझा सकते हैं। लेकिन दुश्मन अगर ये समझता है कि उसने जो कार्रवाई वो करना चाह रहा था वो हमने अंदर से की है, तो ऐसा नहीं है। हम सब इकट्ठे होके हिंदुस्तान के प्रोपोगंडे का जवाब भी देंगे।
इन हिंदुस्तान प्रोपेगेंडा करता क्यों है?
और
मौका हम नहीं देते। ये एक देखें, ये क्वेश्चन है,
देखें देखें वो वो दुश्मन है, उसने प्रोपोगंडा ही करना है।
हम कोई ऐसी बात करेंगे तो ही मौका मिलेगा ना, गलती अपनी भी तो माननी चाहिए।
देखें, इख्तलाफात होना कोई बड़ी बात नहीं है, हर हर घर में इख्तलाफात होते हैं।
बिल्कुल,
हिंदुस्तान के अंदर सौ इख्तलाफात हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उन इख्तलाफात को कभी भी दुनिया के सामने लाने में नाकाम रहे हैं, हम उनको नहीं ला सके। ये हमारी अपनी गलती है, अगर हमारी नाकामी है।
हाँ, हमारी नाकामी कहीं ना कहीं तो
हाँ, अगर हिंदुस्तान ये समझता है कि वो इकहत्तर की तारीख को दोहरा लेगा तो उसकी गलत फहमी है। इस दफ़ा अगर कुछ ऐसा हुआ तो आप यकीन करें वो बदला भी पूरा करेंगे और उनको सूद समेत इनका उधार भी वापस करेंगे, और वो उधार अभी तक हमारे ऊपर है और हम उसको वापस करेंगे।
ठीक है, ठीक है। इकहत्तर की।
वाह वकील साहब, इकहत्तर की जंग को आप अभी तक भूले नहीं हैं, हम भूलने भी नहीं देंगे। तिरानवे हजार सैनिक, याद रखना, ये एक शर्मनाक रिकॉर्ड है पाकिस्तान आर्मी का। इतना बड़ा सरेंडर आज तक किसी आर्मी ने नहीं किया जितना पाकिस्तान आर्मी ने किया है। ये सरेंडर पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ा सरेंडर है। इतनी शर्मिंदगी अगर इन पाकिस्तानियों में होती तो आज ये वकील साहब इतनी घटिया बातें नहीं करते।
सही बात है।
और ये वकील साहब भारत को डरा रहे हैं और इनका प्रधानमंत्री पूरी दुनिया के आगे भीख का कटोरा आगे सरकाया जा रहा है, भीख मांगे जा रहा है।
कि आप हमारे बड़े अजीम भाई हैं, हमेशा आपने हमारी मदद की। और मैंने यही कहा जब मैं आया हूं तो आप समझे आप समझेंगे शायद ये मांगने आया, मैं मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है, मजबूरी है, मजबूरी बुरी बुरी है। मैं मैं मांगने नहीं आया, लेकिन मजबूरी है, मजबूरी है, मजबूरी।
वकील साहब कुछ तो अपने घर में देख के बोल लो, क्यों इतनी बड़ी बड़ी छोड़ रहे हो?
बेटा है ना, बेटा बन के रह।
और आप लोग क्या बोलना चाहते हैं इन पढ़े लिखे वकील साहबों को, इन पाकिस्तानियों को? तो आईना दिखाने में कमी मत छोड़िया कीजिए, क्योंकि ये पाकिस्तानी हर जगह पाकिस्तानी भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं और उस प्रोपेगेंडा की काट सिर्फ आप ही कर सकते हो। इसके लिए जितने ज़्यादा हो सके comment कीजिए ताकि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवगत हों।
ठीक है।
आप लोग अपना ख्याल रखिए। आपका भाई आपके लिए पाक मीडिया से रिलेटेड वीडियो लाता रहता है। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।